नमस्कार दोस्तों, क्या अब ऐसा होने वाला है कि आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट कराते हो तो यही मोबाइल नंबर Automatic से आपके Bank Account में भी अपडेट हो जाएगा या फिर लिंक हो जाएगा? इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों के आए दिन आते रहते हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना। आज मैं आपको कम्प्लीटली एक्सप्लेन करने वाला हूं इसी के बारे में। तो देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपके पास दो मोबाइल नंबर है, पहला आपके Bank Account के साथ में लिंक है और दूसरा आपके आधार कार्ड के साथ में लिंक है, और आपने तीसरा मोबाइल नंबर परचेस कर लिया है जिसको आप आधार सेंटर में जाके और अपने आधार कार्ड के साथ में आप अपडेट कराना चाहते हो तो आपको आधार सेंटर जाना पड़ेगा मोबाइल नंबर अपडेट कराने के लिए। और मान लीजिए आपका जो न्यू वाला नंबर है आधार कार्ड के साथ में सक्सेसफुल अपडेट हो गया है, तो कुछ लोगों को यही क्वेश्चन रहते कि हमने जो new mobile number Aadhaar card के साथ में अपडेट कराया है तो यही नंबर क्या हमारे Bank Account में Automatic से लिंक हो जाएगा या फिर अपडेट हो जाएगा? तो इसका आंसर है नो, नहीं होगा। और अगर आपको अपने Bank Account के साथ में मोबाइल नंबर अपडेट कराना है तो आपको अपनी होम ब्रांच जाना पड़ेगा, मोबाइल नंबर अपडेट के लिए फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, इसके बाद सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगा के तब आपका जो मोबाइल नंबर है आपके Bank Account के साथ में अपडेट हो जाएगा। इस प्रकार से Automatic से कोई भी अपडेट नहीं होगा। जो आपके मन में मिथ थी ना कि मैंने आधार के साथ में अपडेट कर दिया तो ये Automatic से अकाउंट के साथ में भी अपडेट हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अगर मान लीजिए आप नेट बैंकिंग यूज करते हो तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी अपने मोबाइल नंबर को आप अकाउंट के साथ में अपडेट कर सकते हो। और दोस्तों मान लीजिए आपके आधार कार्ड के साथ में और जो Bank Account है उसके साथ में दोनों में अलग-अलग मोबाइल नंबर लिंक है, आप दोनों नंबरों को अलग-अलग तरीके से मैनेज करते हो तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। और आप चाहते हो कोई एक ही नंबर दोनों जगह लिंक हो जाए, मैं एक ही नंबर से दोनों जगह मैनेज करना चाहता हूँ, तो आप इस प्रकार से भी कर सकते हो। आधार कार्ड के साथ में अपडेट कराने के लिए आपको आधार सेंटर जाना पड़ेगा और अपने Bank Account के साथ लिंक कराने के लिए आपको अपनी होम ब्रांच जाना पड़ेगा। इस प्रकार से आप कर सकते हो। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन है, मन में कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे Instagram में भी फॉलो कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।